हेलो बच्चों let's read this question evaluate integration one minus root x upon one plus root x raise to power one by two d x तो हमें इस इंटीग्रल का वैल्यू बताना क्या होगा? स्टार्ट कर लेते हैं हमारे की कॉन्सेप्ट से। की कॉन्सेप्ट देखो क्या हो जाएगा, हम जानते हैं integration of cos a x d x ये किसके इक्वल आता है? साइन ए एक्स अपॉन में ए प्लस में सी जहाँ पे ए हमारा क्या है कांस्टेंट है और सी इंटीग्रेशन कांस्टेंट है। तो हम एक बार के लिए हमारे इंटीग्रल को आई बोल लेते हैं तो let I is equal to integration of one minus root of x upon में one plus root of x whole raise to power one upon two और डी एक्स तो इसके लिए हम एक सब्सटीट्यूशन करेंगे let x is equal to हम रख देंगे कॉस स्क्वायर थीटा या बोल देते हैं कॉस स्क्वायर टू थीटा ठीक है? तो ऐसा करने पे अगर हम दोनों तरफ़ डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं तो dx का वैल्यू देखो क्या आएगा यहाँ पे। पहले तो टू कॉस टू थीटा आ जाएगा, फिर चेन रूल से कॉस टू थीटा का डिफ्रेंसिएशन किया तो माइनस का sine two theta chain rule से टू थीटा का डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो टू मल्टीप्लाई में आ जाएगा तो इधर फोर बन गया और डी थीटा लिखा जाएगा। यानी कि आई का वैल्यू अब क्या लिखा जा सकता है? Integration of one minus root of x root of x बन जाएगा कॉस टू थीटा अपॉन में इधर बन जाएगा वन प्लस में कॉस टू थीटा ठीक है? और इसकी पावर है वन बाई टू तो इसकी पावर लगा देते हैं वन बाई टू और dx का वैल्यू यहाँ पे उठा के रख देते हैं तो फोर तो बाहर आ गया इंटीग्रेशन की से क्योंकि कांस्टेंट है और माइनस वन भी बाहर ले सकते हैं। तो यहाँ पे बचेगा क्या? कॉस टू थीटा मल्टीप्लाई में साइन टू थीटा और डी थीटा ठीक है? तो अब देखो एक फॉर्मूला जानते हैं हम कि यहाँ से देखो one minus cos two theta किसके इक्वल होता है? टू साइन स्क्वायर थीटा के इक्वल और वन प्लस में कॉस टू थीटा किसके इक्वल होता है? टू कॉस स्क्वायर थीटा के इक्वल ये दोनों वैल्यूज़ उठा के रख देते हैं यहाँ पे। तो आई का वैल्यू देखो क्या आ जाएगा? माइनस फोर बाहर है इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन ये बन जाएगा देखो ऊपर two sine square theta upon में टू कॉस स्क्वायर थीटा इसकी पावर है वन अपॉन में टू मल्टीप्लाई में है cos two theta sine two theta और डी थीटा ठीक बात है? यानी कि इधर से देखो क्या बन गया माइनस फोर ये टू से टू डिवाइड हो जाएगा और साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा बच जाएगा। रूट से बाहर निकालेंगे, साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा बच गया, मल्टीप्लाई में कॉस टू थीटा है। और यहाँ पे देखो साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta cos theta और डी थीटा। ऐसा करने पे कॉस थीटा से cos theta one time divide हो गया। अब देखो टू बाहर निकालेंगे तो माइनस का एट बन जाएगा, integration of sine square theta हो गया ये, और मल्टीप्लाई में कॉस टू थीटा हो गया, डी थीटा हो गया, ठीक है। तो अब इसको सिंप्लीफाई करने के लिए देखो यहाँ से अगर हम साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू लिखना चाहें, ठीक है, तो वो किस तरीके से लिखा जा सकता है साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू? तो ये हम बोल सकते हैं one minus cos two theta upon में टू लिख सकते हैं ना, तो माइनस एट मल्टीप्लाई में इधर one minus cos two theta upon में टू ऐसे लिख लिया साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू, और मल्टीप्लाई में है cos two theta d theta. तो अब इस वन अपॉन टू को बाहर निकालेंगे, ये माइनस एट को माइनस फोर टाइम्स डिवाइड कर देगा, तो आई का वैल्यू क्या आ रहा है माइनस फोर टाइम्स इंटीग्रेशन, और यहाँ पे one minus cos two theta multiply होगा कॉस टू थीटा से, तो बन जाएगा कॉस टू थीटा माइनस में कॉस स्क्वायर टू थीटा, ये बन गया।
और डी थीटा है यहाँ पे अभी। तो अब देखो, जिस तरीके से हमने जो कॉस स्क्वायर थीटा है उसको लिखा था one plus cos two theta upon में टू इसी तरीके से अगर हम देखो यहाँ पर लिख लिख लेना चाहें कॉस स्क्वायर टू थीटा का वैल्यू वो क्या आ जाएगा? वन प्लस में कॉस फोर थीटा अपॉन में टू ये लिख सकते हैं ना? इसका मतलब minus four integration of cos two theta तो हमने एज it is रहने दिया माइनस में यहाँ पे आ जाएगा। वन प्लस में कॉस फोर थीटा अपॉन में टू ठीक है? और डी थीटा है इस कंप्लीट टर्म पे। तो आप देखो इंटीग्रेशन कर लेते हैं minus four cos two theta का इंटीग्रेशन कर दिया तो साइन टू थीटा अपॉन में टू बन जाएगा माइनस यहाँ पे देखो, पहले तो वन बाई टू का इंटीग्रेशन किया थीटा के रिस्पेक्ट में तो माइनस का थीटा अपॉन टू और माइनस का क्या आएगा? वन अपॉन टू बाहर कॉस फोर थीटा यहाँ पे इंटीग्रेशन करेंगे, ठीक है? तो क्या आ जाएगा? साइन फोर थीटा अपॉन में फोर आने वाला है। तो अपॉन में फोर जो है वो इस टू से मल्टीप्लाई होकर अपॉन में इधर एट बन जाएगा। ये बात समझ में आ गई? ये बन गया और प्लस में कोई कांस्टेंट सी आ रहा होगा। तो अब एक काम करते हैं, माइनस फोर को अंदर ले जाते हैं तो माइनस का टू साइन टू थीटा, ठीक है, प्लस का हो जाएगा टू थीटा, ठीक है, और देन प्लस में साइन फोर थीटा अपॉन में टू प्लस में सी आ रहा होगा। अब बस हमें सारे टर्म्स को एक्स में वापस लेके आ जाना है, ठीक है। तो हम जानते थे कि cos square two theta x के इक्वल था तो यहाँ से कॉस टू थीटा क्या आ जाएगा? रूट ऑफ़ एक्स के इक्वल आ जाएगा, ठीक बात है। तो अगर हम लिखना चाहते हैं किसका वैल्यू साइन फोर थीटा का वैल्यू तो इधर देखो साइन फोर थीटा को किस तरीके से लिख सकते हैं हम? Two sine two theta cos two theta. अब two times of sine two theta को लिखा जा सकता है one minus cos square two theta, ठीक है? और कॉस टू थीटा की value sorry cos square two theta की वैल्यू एक्स है तो ये हो गया root of one minus root of one minus x multiply में जो कॉस टू थीटा की वैल्यू है वो रूट ऑफ़ एक्स है। ये बात समझ में आ गई, ठीक है? अब देखो, ऐसे ही हम लिख लेते हैं सभी टर्म्स को minus two times of sine two theta अगर लिखेंगे, वो हमें पता है क्या है? Root one minus x plus में टू थीटा. तो इधर से देखो, थीटा की वैल्यू अगर निकालना चाहते हैं, देखो टू थीटा निकालेंगे कॉस इनवर्स रूट एक्स आ जाएगा, ठीक है? हमें क्या चाहिए? थीटा का वैल्यू तो theta will be equal to one by two cos inverse root x. तो यहाँ से अगर टू थीटा निकालेंगे ना तो वो केवल कॉस इनवर्स रूट एक्स आ जाएगा, कॉस इनवर्स रूट एक्स। अब साइन फोर थीटा का वैल्यू हमें पता ही है, two root one minus x multiply में रूट एक्स और अपॉन में टू करना होगा ना, तो प्लस में इधर डायरेक्टली क्या बन जाएगा, रूट के अंदर एक्स मल्टीप्लाई में वन माइनस एक्स प्लस में सी। तो ये हमारा रिक्वायर्ड इंटीग्रल का वैल्यू है और यही आंसर हो गया। I hope you understood this explanation. Best of luck.